नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका फिर से। आज हम पढ़ने जा रहे हैं, शुरुआत कर रहे हैं, एक फिर से नहीं नई शुरुआत कर रहे हैं, वो है anatomy and physiology की। बहुत ही सिंपल वे में हम इसको पढ़ेंगे, कहाँ से किस प्रकार से पढ़ना, ना कोई रटमबाजा करेंगे, ना कुछ किसी प्रकार के रटने की कोशिश नहीं करेंगे, केवल और केवल हम इसको Anatomy को हम बहुत ही ईजी वे में पढ़ने की कोशिश करते हैं। Anatomy and physiology, ये दो टर्म है हमारे पास में कि Anatomy क्या है और Physiology क्या है। बस इतना सिंपल से समझेंगे। आज फर्स्ट लेसन है हमारा, इस फर्स्ट लेसन में हमें केवल दो तीन वर्ड सीखने हैं, उन वर्ड्स को हम कैसे कैसे यूज करेंगे। हम बेसिकली मैं योगा की जो क्लासेज होती है, योग क्लासेज होती है, उनमें Anatomy and Physiology कहाँ यूज की जाती है या biology का क्या रोल होता है, वो मैं आपको लर्न करवा रहा हूँ। उसे बड़े अच्छे तरीके से आप समझने की कोशिश करना। बेहतरीन तरीके से मैं आपको ये खोल कर बताने की कोशिश करूंगा कि आप कैसे कैसे इसको लर्न कर सकते हो। पहला मन में प्रश्न आता है कि what is anatomy and what is physiology. अब Anatomy क्या है, सीधा सीधा समझो। ये एक वर्ड अपने आप में Anatomy, और ये एक वर्ड है Physiology. बस इसी प्रकार से समझना है कैसे क्या है। देखो, स्टडी ऑफ द स्ट्रक्चर, ये क्या है? Anatomy. क्या है? स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर। किसी चीज का हो सकता है, कोई भी स्ट्रक्चर होता है हम उसका स्टडी करते हैं। मान लेते हैं ये एक कार बनी हुई है, ये एक हमारी कार है, ऐसे कार है, इसके टायर लगे हुए, इसका ये स्ट्रक्चर है, ये इसका स्ट्रक्चर बने हुए हैं इसमें। अच्छी वाली है, पेट्रोल वैसे महंगा हो गया। तो ये जो स्ट्रक्चर बना हुआ है, ये स्ट्रक्चर कैसा होगा, ये क्या है, ये है इसकी Anatomy. ये स्ट्रक्चर कैसा है, ये है इसकी Anatomy, ये इसकी Anatomy है। अब यदि ये हम कार की Anatomy देख रहे हैं, स्ट्रक्चर देख रहे हैं, तो हम इसको कहेंगे कार Anatomy. लेकिन यदि हम किसी ह्यूमन बॉडी का देखते हैं जिसके दो कान होते हैं, दो नाक होते हैं, दो आंखें होती है, इस प्रकार से हाथ होते हैं, और हम उसके Anatomy पढ़ते हैं तो उसको बोलते हैं हम human anatomy. Human anatomy simple way में यदि हम मानव का कर रहे हैं तो उसको मानव विज्ञान, मानव Anatomy बोलेंगे, ह्यूमन Anatomy बोलते हैं। तो ये सब चीजें क्या है, इस प्रकार से सिंपल तरीके से हमने देखा कि Anatomy क्या होती है। Anatomy होती है किसी भी स्ट्रक्चर का अध्ययन करना Anatomy कहलाता है। जैसे हमने इस प्रकार से कार का लिया तो उसको कार Anatomy कहेंगे एक तरह से। इसी प्रकार से मानव का लिया तो मानव Anatomy या ह्यूमन Anatomy कहते हैं। अब सीधा सिंपल आता है कि ह्यूमन Anatomy हमने देख लिया कि हम ह्यूमन Anatomy क्या होता है, ह्यूमन Anatomy क्या होता है, और अब हम देखते हैं Physiology क्या होता है।
सिंपल बात यह है कि जो ये काम करता है, ये स्ट्रक्चर बना हुआ होता है, वो काम कैसे करता है, वो होता है physiology में। जैसे हमने देखा कार, तो ये कार काम कैसे करती है, उसका इंजन कैसे काम करता है, उसके पैर कैसे चलते हैं, उसके पहिए कैसे चल रहे हैं और उसका गियर कैसे डलता है, ये जो वर्किंग हो रही है अंदर अंदर की तरफ, वो होती है physiology. तो जैसे ही हमने देखा ह्यूमन ANATOMY क्या है, ह्यूमन स्ट्रक्चर है। सीधा सिंपल यदि डेफिनेशन दूं तो human anatomy is the study of internal and external structure of the body and physical relation with among body parts. ये इसकी ह्यूमन ANATOMY की डेफिनेशन आती है इंग्लिश में कि आप कैसे भी स्ट्रक्चर के बीच में क्या करोगे, रिलेशन देखोगे कि दो ऑर्गन कैसे जुड़े हुए हैं, कैसे क्या है, वो कैसे काम कर रहे हैं, बस ऐसा काम करने की जो अंदर की प्रोसेस होती है वो प्रोसेस आती है physiology के अंदर। प्रोसेस कैसी होगी physiology के अंदर, कि उसमें हवा कैसे जा रही है, एयर कैसे जा रहा है, उसमें ब्लड कैसे काम कर रहा है, ब्लड के साथ में सेल ऑर्गन्स हैं, जितने भी ऑर्गन्स वो कैसे काम करते हैं, ये सब physiology में आएगा सारा का सारा। तो सीधा सिंपल कॉन्सेप्ट था कि what is anatomy and what is physiology, सीधा कंप्लीट समझ में आया ही होगा, मुझे पता है कि इन दोनों में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब एक चीज आती है निकल कर सामने, वो आती है कि टाइप्स ऑफ ANATOMY. बहुत सिंपल में, ये ज़्यादा मैं इस पर लेक्चर नहीं रखूंगा क्योंकि ये कोई काम नहीं आता है, ज़्यादा कहीं पर भी कोई भी एग्जाम में आपके ये काम नहीं आएगा। ये जरूर ध्यान रखना, टाइप्स ऑफ ANATOMY क्या होता है। पहला होता है माइक्रोस्कोपिक ANATOMY और दूसरा होता है macroscopic, macroscopic anatomy. Gross level पे जब हम स्टडी करते हैं बड़े लेवल से, और ये छोटे लेवल, इसको हम हिंदी में बोलते हैं सूक्ष्म, इसको हम बोलेंगे दीर्घ, यानी बड़ा स्तर पर। इस तो ये दो स्ट्रक्चर होते हैं किसी भी प्रकार से। जैसे हमने किसी भी ANATOMY यानी स्ट्रक्चर को देखा, माइक्रोस्कोपिक में क्या होगा, हम बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं, दीर्घ यानी बड़ा होता है। Structure can't be seen with eyes, आप क्या कर सकते हो आंखों से, इसको माइक्रो वाले को, इसको आंखों से आप नहीं देख सकते। आपको क्या चाहिए, आपको एक माइक्रोस्कोपी चाहिए जो ऐसे ऐसे लगी हुई हो, जिसमें ऐसे ऐसे लेंस लगे, फिर आप उसमें आंखें डाल के यहाँ से उसमें आंखें डाल के देखो कि क्या है इसमें, यहाँ लेंस में लगाओ, आंखों से नहीं देख सकते। पर मैक्रोस्कोपिक को क्या देख सकते हो आप, आंखों के देख सकते हो, structure can be seen with eye, बिल्कुल स्पष्ट रूप से आप देख सकते हो। दूसरा मैं इन दोनों की तुलनात्मक स्टडी में देख लेता हूं, क्या आता है, microscopic anatomy deals with structure that can't be seen without magnification. आप इस प्रकार के मैग्निफिकेशन के विदाउट आप नहीं देख सकते माइक्रोस्कोपिक। मान लो आपको सेल देखना है, आपको सेल कैसे देखोगे आप, लेकिन आपको क्या करना है, ग्रॉस ANATOMY में क्या करना है, माइक्रोस्कोपिक में क्या करना है। Gross anatomy is the examination of relation large structure and features usually visualise with the eyes. आप आँखों से देख सकते हो, आपको हैंड देखना है, हाथ देखना है कैसा है, आपको आँखें देखनी है कैसी है, आपको आईज ईयर देखना है, कान देखने हैं, नेक देखनी है, ये सब चीजें क्या कर सकते हैं माइक्रोस्कोपिक के देख सकते हो आप बिना इस प्रकार के सिस्टम के बिना, ये नहीं चाहिए अपने को उसमें देखने के लिए। और इसमें क्या क्या हो सकता है, जैसे इसका लो लेवल होता है, इसकी स्टडी को क्या बोलेंगे हम, स्टडी इसको बोलते हैं हम साइटोलॉजी, साइटोलॉजी। और इसको क्या बोलेंगे हम, यहाँ जो सरफेस ANATOMY होती है एक तरह से एक्सटर्नली फीचर बॉडी, ये, ये एक्सटर्नली फीचर होता है, बाहर की बॉडी का जितना भी प्रकार से अध्ययन होता है वो इसी में आता है। तो एक बार क्वेश्चन आया था कि शरीर के बाहरी विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो मैक्रोस्कोपिक ANATOMY, माइक्रोस्कोपिक ANATOMY, इस प्रकार से उसमें लिखा हुआ था, दो तीन ऑप्शन दिए, तो बहुत इजी वे में होता है। तो आप इतना ही ध्यान रखिए, इस ANATOMY में और कुछ भी टर्म नहीं है जो कि आपको याद करने लायक हो, यहाँ पर हमारे काम आए। हाँ, एक दो चीजें आती है, जैसे डेवलपमेंट ANATOMY क्या होता है, एम्ब्रियोलॉजी क्या होता है, सिस्टमेटिक ANATOMY क्या होता है, रीजनल ANATOMY, ये सब बकवास वाली टर्मिनोलॉजी होते हैं, कोई काम नहीं आती है। वैसे मैं आपको दोनों तीनों चीजें बता देता हूँ। सरफेस का मतलब क्या होता है, सरफेस ANATOMY, इसमें आप देखो इसमें क्या होता है, it is the study of the external feature of body. क्या होता है, एक्सटर्नल बॉडी कैसी बनी हुई है, आपकी आँखें कैसी बनी हुई है, ये कैसा बना हुआ है, इस प्रकार का जो सरफेस यानी उसका बाहरी आवरण होता है, बाहरी आवरण, सरफेस कैसी बनी है उसकी स्टडी करना क्या होता है, ये सरफेस ANATOMY होता है। एक होता है रीजनल ANATOMY, एरिया विशेष का, आप किसी भी रीजनल ANATOMY मतलब किसी क्षेत्र विशेष, जैसे आप लंग्स है तो लंग्स के एरिया की आप स्टडी कर रहे हो तो वो रीजनल ANATOMY में आ गया। आप किडनी की कर रहे हो तो किडनी ANATOMY आ गया। सिस्टम ANATOMY क्या होता है, सिस्टम किसी आप एक क्या कर रहे हो, रेस्पिरेटरी सिस्टम का, सिस्टम ANATOMY में क्या आएगा, जैसे आपने रेस्पिरेटरी सिस्टम, आप रेस्पिरेटरी सिस्टम का क्या कर रहे हो, अध्ययन कर रहे हो, तो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम के अपने आप में एक सिस्टम है, नर्वस सिस्टम, इस प्रकार से सिस्टम बने हुए हैं। तो आपको इसमें पढ़ने को मिलेगा आगे सिस्टम क्या होता है, कैसे बनते हैं, उसको आप क्या बोलोगे, सिस्टम ANATOMY बोलते हो। डेवलपमेंट ANATOMY क्या होता है कि एक छोटी सी चीज समय के साथ, टाइम के साथ कैसे कैसे बड़े होती है, वो ANATOMY, उसका स्ट्रक्चर कैसे बदलता है, छोटा बच्चा होता है, फिर वो बड़ा होता है, फिर वो बूढ़ा हो जाता है, इस प्रकार उस चीज के डेवलपमेंट ANATOMY बोलते हैं। एक होता है एम्ब्रियोलॉजी, ये जरूर कहीं ना कहीं काम आ जाता है।
एम्ब्रियोलॉजी, एम्ब्रियो का मतलब क्या है? The study of these early development process in mature, sorry ये गलत डेफिनेशन दे दिया मैंने इसको, ऐसा हो गया the study of these early development to mature level process it call embryology. यानी भ्रूण होता है, जो भी भ्रूण होता है वो क्या करेगा, कैसे बनता है छोटा सा, फिर वो डेवलप होता है, फिर वो एक बेबी का रूप ले लेता है, ऐसे ऐसे करके बड़ा होता है, उसके हाथ पैर निकलते हैं, फिर वो एक छोटा बेबी निकल कर बाहर होता है, फिर वो इस प्रकार से जो भ्रूण होता है उसको बोलते हैं एम्ब्रियो। एम्ब्रियो से जब वो डेवलप होके बाहर आता है नौ महीने तक, उसको बोलते हैं एम्ब्रियो ANATOMY. ये बस यही काम आते हैं और कहीं काम नहीं आने वाला। Physiology वगैरह में आपको एक दो मिलेगा, सेल Physiology क्या होता है, स्पेसिफिक Physiology क्या होता है, पैथोफिजियोलॉजी क्या होता है, वो कहीं काम नहीं आते, ना योग में काम आता है। जब तक कोई M, B B M B B S student होता है तो उसके लिए ज़रूर काम आएगा, उससे पहले कहीं काम नहीं आने वाला है। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thank you.